नमस्कार दोस्तों, मैं हूं युसुपली, आप देख रहे हैं सेफ नियुद लाइव। आईए देखते हैं आज की खास खबर। सची नियुक्त किया गया है। पिछले साल मार्च महीने में वसाई विरार मनपा का कारिबार ग्रहन करने के बाद से अब तक बीते 22 महीनों के दोरान कुछ अच्छे फैसलों काजों को छोड़ दिया जाए तो बाकी आयुक्त गंगादरंडी के साथ कई मोकों पर अलग- रहने का आरोब भी इस्थानिक को द्वारा लगाया जाता रहा है। आयुक्त का किसी भी इस्थानिक को मिलने का समाई नहीं देना, किसी भी शिकायत करता है यी शिकायत सुने बगएर उसे अपने अधिरस्त करमचारी के पास बेश देना आदी प्रमुख हैं। गंगा पाहिर रहा है वहीं विपक्षी पार्टी में भी शीव सेना को छोड़कर बाकी की सभी पार्टिया जिसमें बाजपा कॉंगरेस के साथ ही दूसरी प्रमुक पार्टिया भी आयुत के रवए से अधिक तर समय नाराज ही रही है आयुक्त जो की प्रशाशक की भीमिगा भी निभा रहे थे कि लगबख दो साथ के कारेकाल में वसाई वीरार में एक तरफ विकास कारियों पर अंकुष्षा लग गया तो वहीं दूसरी तरफ कोरोना होने के बावजूद अवेद बांध काम काफी जोरोशोरो से होने का आरोब भी इस्थानी को दोड़ा लगाय जाता रहा है आयुक्त के कारेकाल में इस्थानीक तो आयुक्त से नाराज दिखे ही पलकि मनपा में कारी रद कहीं अधिकारी कर्मचारी भी आयुक्त की कारी शली से नाकुष दिखाई देते रहे आयुक्त ने कोरोना के समय कई कर्मचारों की मनपा से छुट्टी करके भी कुछ विवात को जन्म दिये थे खैर इतना सब कुछ होने के बाद भी आयुक्त को एक पार्टी विशेश की हिमायत करने का इनाम मिला और आयुक्त अब मंत्राले के सरवचिक कारेले में पदस्त हो गए अभी से पहले भी एक दो बार आयुक्त की बदली की चर्चा शोशल मीडिया में जोरो शोरो से उठी थी लेकिन तब वह चर्चाएं सिर्फ अफवाव मात्री ही साबित हुई इस बार सामने अब बदली की खबर की पुष्टी कुछ मीडिया संस्तान को खुद आयुक्त ने की है जिसके बाद आयुक्त की बदली वाली खबर पर मोहर लग गई है आयुक्त गंगा दरंडी का तबादला आदेश निकलने के बाद अब वसरी विरान मनापा में कौन अधिकारी आयुक्त बनकर आने वाला है इसकी अभी फिलाल कोई खबर नहीं है आने वाले एक दो दिनों में जल्द ही नहीं आयुक्त की गोषणा शाशन द्वारा के जाने की उम्मीद है ब्योरा रिपोर्ट सेफ न्यूज लाइव हमारे चैनल सेफ न्यूज लाइव पे अपने व्यापार एउंग सेवा से संबंदित विज्यापन है तो मोबाइल नंबर 7385952786 अथवा 7738267786 पर संपर करे